हेलो फ्रेंड्स, वल्कम्न टॉ माइ चैनल कॉंप्यटिशन वेल। जैसा कि आज UGC का जो एक्जाम हुआ था, सब्जेक्ट इल्ट्रॉनिक साइंस का, तो आज हम इस सब्जेक्ट की एक्सपेक्ट कटाफ के बारे में बात करेंगे कि इस सब्जेक्ट की एक्सपेक्ट कटा से निकाला हुआ है और यह प्रिवेस एर की कटाफ्स लेखी हुई है तो जैसे दिसंबर 2020 की बात करें जे आरेप की तो अन्रिजर्व की 189.99 गई थी EWS की 180 गई थी और OBC की 177.99 और महीं SC की 168 9.98 और ST की 159.99 गई थी अगर बात करें असिस्टेंट प्रोफेसर अल्ली की तो वह गई थी 168 अन्रिजर्व की EWS की 153.99 ओबीसी की 151.98 और SC की 144 और ST की 141.99 गई थी और महीं बात करेंगे जून 2002 इग्जाम की तो जे आरेफ असिस्टेंट की गई थी 170 EWS की 158 ओबीसी की 160 SC की 148 और ST की 152 और असिस्टेंट EWS की 148, OBC की 144 और SC की 136 और ST की 136 और यह जितनी भी डेटा है यह हमने यह प्रिवेसरी की कटाफ्स हैं और आप हम बात करते हैं कि इलेक्ट्रॉनिक साइंस सब्जेक्ट की एक्स्पेटर के बारे में तो यह रही आपके सामने दिसम्बर 2022 की इलक्त्रॉनिक सब्जेक्ट की साइंस संब्जेक्ट की कटाफ्स हा तो देख लेएं अगर हम बात करें तो गयाराव ऐसिस्टें की उन्रिजर्व की जा सकती है कि वह कितनी जा सकती है 180 से 190 के बीछ में जा सकती है बात करते एंसिस्टेंट पोफेसर लंनिकी तो अन्रिजर्ब की जा सकती है सबसूद Two करहें Charo estos इसे सिर्फози से 170 के बीच में जा सकती है यह ए औरो विसी की 150-160 की जा सकती है और सسب की 135-145 के बीच में स्टीकी 135-145 के बीच में जा सकती है तो ये कुछ हमने जितना भी डेटा है ये पीविया सेर की कटाफ के बेस पर और इस्टुडन रिव्यू के बात बनाया है और जितने ही बच्चा हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं वो अपना रिव्यू भी दे सकते हैं ताके आपको एक highly expected अटाफ भी प्रोवाइड करा सके और असी वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल कॉम्पेटिशन वेल को लाइक सेस्क्राइब और शेर करना तो बिल्कुल भी न भूले ताकि आपको UGC से रिलेटर सारी अपडेट मिल सके थैंक यू